रायगर किला भारत के महाराष्ट्रा के रायगर जिले में स्थित एक पहारी किला है यह लगभग 26 वर्षों तक छत्रपती शिवाजी महाराज के नित्रित्व में मराठा सामराज्य के राजधानी थी किला रननीतिक रूप से समुद्ध तल से 820 मीटर की उचाई पर बनाया गया था और मराठा सामराज्य के सबसे महत्वपून गणों में से एक था किला लगभग 600 वर्षों एकर के खेत्र में फैला हुआ है और एक विशाल किले की दीवार से घिरा हुआ है किले में कई द्वार हैं जिनमें किले का मुख्य प्रवेश द्वार महा दर्वाजा भी शामिल है किले में कई इमारते भी हैं जिनमें रागवाडा जो शाही परिवार का निवास स्थान था और जगदीश्वर मंदित जो पूजा का मुख्य स्थान था किले में सबसे महत्वपूर्ण सनरचनाव में से एक बले किला है जो किले का सबसे उचा हिस्सा है और लडाए के दोरान रक्षा की अंतिन बंती के रूप में इस्तेमाल किया गया था बाले किला में कई पानी के टैंक अन्न भंडार और भंडारं की सुविधा भी है किले के शीर्ष तक पहुँचने के लिए आगंतु किया तो सीडिया चर सकते है या केबल कार ले सकते हैं जिसे हाल ही में स्थापित किया गया था किला साल भर आगंतु को के लिए खुला रहता है और पर्यट को के लिए मामूली प्रवेश्शूख है किले में शाम को एक लाइट एंड साउंड शो भी आयोजित किया जाता है जो किले और मराठा सामराज्य के इतिहास के बारे में बताता है कुल मिलाकर राइगर किला एतिहास के शौकीनों और भारत की सम्रिधत सांस्पृतिक बिरासत की खोज में रुची रखने वाले यात्रियों के लिए एक जरूरी जगह है राइगर किला जाने के लिए यदि आपने सडक मार्क का चुनाव किया है तो हम आपको बता दे कि राइगर किला सडक मार्क के माद्यम से आसपास के शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है इसलिए आप बस के माध्यम सिखिए